हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बीएएसएफ इंडिया के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 2403.10 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में स्टॉक में लगभग 5% से भी ज़्यादा हमें तेजी देखने को मिल रही है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो अगस्त 2022 में स्टॉक में जो है ऑलमोस्ट हाई लग चुका था 3530 का। फिर यहाँ से हमें कंटिन्यूसली इसमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंटेड रेट में ऑलमोस्ट थाउजेंड पॉइंट जो है डिस्काउंटेड रेट में हमें कारोबार करता हुआ स्टॉक दिखाई दे रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था ऑलमोस्ट 2350 का। यहाँ पे इसको ब्रेकडाउन इसने दिया, फिर अगेन यहाँ से हमें आ, पिछले दो दिन से जो है बाउंस देखने को मिल रहा है। मतलब कि ये जो ब्रेकडाउन हो चुका था ये फेल हो चुका है। अगेन हम यहाँ से ऊपर की ओर बाउंस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो ये कैंडल क्लोजिंग का वेट करिए। जैसे ही कैंडल ब्रेकआउट के चलते क्लोज हो जाती है तो हम जो है इसके नीचे का स्टॉप लॉस रख के इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। तो इसके चलते अगेन हमें स्टॉक में अगेन ऊपर की ओर जो है तेजी फर्दर कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर एमएसीडी इंडिकेटर को भी अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो देखिए यहाँ पे हमें आज के दिन में बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है और जीरो लाइन के ऊपर भी ग्रीन बार जो है हल्की सी बनते हुए दिखाई दे रही है, जो कि मजबूती का सिग्नल दे रही है। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेवेन्यू और प्रॉफिट में दोनों में हमें अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि पॉजिटिव पॉइंट है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग दिखाई दे रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री का प्लान करते हैं तो एक बार जरूर नो रेड फ्लैग देख के ही उसमें एंट्री का प्लान बनाएं। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वन एनालिस्ट जो है यहाँ पे जीरो परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी खराब हम इसको सलाह कंसिडर कर सकते हैं। तो हमने टोटल चार पॉइंट डिस्कस किए। पहला पॉइंट इसका टेक्निकल चार्ट था जो कि सपोर्ट लेके बाउंस करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। दूसरा जो है इसका फाइनेंशियल ट्रेंड भी पॉजिटिव है और उसके बाद जो है नो रेड फ्लैग भी है। तो आप यहाँ पे तीन पॉइंट को मद्देनजर रखते हुए एंट्री का प्लान कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में। दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें BASF का देखना है तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे BASF। जैसे ही यहाँ पे हम सर्च करेंगे, देखिए यहाँ पे हमें स्टॉक का नाम दिखाई दे रहा है, उस पर हमें टैप करना है। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पर देख सकते हो। हमने जस्ट इसका चार्ट पे एनालिसिस किया है तो सिंपली बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हो तो आप डिलीवरी में करेंगे, अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हो तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे अगेन हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें इसकी टेन क्वांटिटी चाहिए तो हम यहाँ पे टेन क्वांटिटी एंटर करेंगे। लिमिट और मार्केट का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है two thousand three seventy point sixty. अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड सिक्सटी पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली यहाँ पे हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।